नमस्कार, मेरा नाम है अमिताभ और drishti IAS की इस नई वीडियो में स्वागत है आपका। HIV अर्थात ह्यूमन इम्यूनो डेफिशिएंसी वायरस, एक ऐसा वायरस जिससे विश्व के कई मिलियन लोग एक विशेष रोग से ग्रसित हैं जिसको हम एड्स के नाम से जानते हैं। बेसिकली ये हमारे इम्यून सिस्टम को इतना कमजोर बना देता है कि हम किसी भी बीमारी के चंगुल में बहुत आसानी से फंस जाते हैं। एक अनुमान के मुताबिक विश्व में लगभग उनतालीस मिलियन से ज्यादा लोग इस वायरस के प्रकोप से ग्रसित हैं। ऐसे में हाल ही में एक दिसंबर को विश्व एड्स दिवस का यह मौका था जब भारत में कुछ रिपोर्ट्स प्रकाशित हुई और इस रिपोर्ट्स के प्रकाशन के दौरान जो बात कही गई वो थोड़ी सुखद थी। बात यह थी कि HIV का प्रसार जो है वो भारत में जब इस आंकड़े को ये रिपोर्ट्स दर्शाई तो उन्होंने ये बताया कि ये आंकड़े काफी कम हैं और 2010 की तुलना में ये काफी इनमें प्रतिशत में गिरावट देखी गई। मौतों की संख्या में भी अगर बात की जाए तो काफी कमी दर्ज की गई। ऐसे में ये एक सुखद आंकड़ा प्रस्तुत करता है, लेकिन साथ-साथ ये आगे की राह भी दिखाता है। कुछ विशेष क्षेत्रों में ये चिंता की लकीरें भी हमको दर्शाता है। तो आज की इस वीडियो के माध्यम से हम समझेंगे वास्तव में एड्स से संबंधित ये आंकड़े क्या कहते हैं, HIV वायरस के संक्रमण से संबंधित ये आंकड़े क्या कहते हैं। तो आज के इस वीडियो की शुरुआत करते हैं, HIV संक्रमण क्या कह रहे हैं आंकड़े। इससे पहले कि वीडियो की शुरुआत करें आपको एक सूचना दे दें कि अब यूपीएससी का हब मुखर्जी नगर नहीं नोएडा होगा। तो drishti IAS मुखर्जी नगर की क्लासेज अब नोएडा शिफ्ट हो चुकी हैं, तो यूपीएससी की तैयारी के लिए मुखर्जी नगर नहीं नोएडा चलें। साथ ही साथ यहाँ पर जो नए बैच हैं उनकी शुरुआत भी नौ दिसंबर से हिंदी माध्यम का नया बैच शुरू हो रहा है साढ़े ग्यारह बजे से। वहीं पर इंग्लिश मीडियम का नया बैच बारह दिसंबर से शुरू हो रहा है शाम छह बजे से। इससे संबंधित विस्तार से अगर आप कोई जानकारी चाहते हैं तो nine three double one four zero six double four zero पर आप कॉल कर सकते हैं। इस नंबर पर आपको विस्तार से जानकारी दी जाएगी। इसके अलावा प्रयागराज में यूपीएससी जीएस फाउंडेशन का जो बैच है वो हिंदी और अंग्रेजी दोनों ही माध्यमों में दो जनवरी से प्रारंभ हो रहा है। हिंदी माध्यम का बैच शाम छह बजे से, अंग्रेजी माध्यम का बैच साढ़े पांच बजे से। वहीं लखनऊ में हिंदी अंग्रेजी माध्यम का बैच उनतीस नवंबर से प्रारंभ हो रहा है सुबह साढ़े ग्यारह बजे से। आइए बात करते हैं अब चर्चा के बिंदुओं की। बात सबसे पहले खबर की हमने की। खबर के बाद ये चर्चा में क्यों है, तो चर्चा में इसलिए है क्योंकि भारत के लिहाज से ये काफी सुखद न्यूज है, क्योंकि ये तीनों ही रिपोर्ट्स, जो तीन रिपोर्ट्स प्रकाशित हुई उसमें ये आंकड़े बताते हैं कि दो हज़ार दस की तुलना में दो हज़ार तेईस में लगभग चवालीस फीसदी जो HIV वायरस से संक्रमण का मामला है उसमें गिरावट दर्ज की गई है। अब क्या है भारत की सफलता, इस सफलता पर भी एक नजर डालेंगे, क्या कहते हैं आंकड़े, उन समग्र आंकड़ों को देखेंगे। साथ साथ HIV AIDS के बारे में कुछ मूलभूत जानकारी के साथ एक अभ्यास प्रश्न जिसकी जिम्मेदारी हमेशा की तरह आप पर छोड़ेंगे।
सामान्य अध्ययन के प्रश्न पत्र दो और तीन दोनों से जोड़ के इस खंड को आप देख सकते हैं। साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लें। कार्यक्रम की पीडीएफ नियमित रूप से आपको टेलीग्राम चैनल पर दी जाती है, तो अब तक नहीं जुड़े हैं तो वहां से भी जुड़ जाए। चलिए हम वीडियो की शुरुआत करते हैं, बात करते हैं सबसे पहले खबर की। तो देखिए खबर की जहां तक बात है तो new HIV infections deaths on the decline, अब डेथ्स में भी गिरावट है। साथ ही साथ prevalence in adults continues to be high in Mizoram Nagaland. लेकिन मिजोरम और नागालैंड की बात अर्थात पूर्वोत्तर राज्यों में चिंताजनक स्थिति थोड़ी बनी हुई है। तो एक तरफ जहां सुखद अनुभूति है, वहीं दूसरी तरफ हमें चिंता की भी बात है, उस पर भी हम नजर डालेंगे। अब देखिए तीन रिपोर्ट्स कौन कौन सी हैं, सबसे पहले उनको देख लेते हैं। तो एक है इंडिया एचआईवी एस्टिमेट 2023, साथ ही साथ technical report prevention progress update 2023-24 का ये फोर्थ एडिशन है, और तीसरा है रिसर्च कंपेंडियम वॉल्यूम सेकेंड। ये तीनों रिपोर्ट के आधार पर ये कहा गया है, मूल रूप से उनमें जो तथ्य उभर कर सामने आए हैं उसमें ये कहा गया है, सबसे मुख्य बात ये कही गई है कि 2010 से जब तुलना की जाती है तो 2023 में आकर 44% एचआईवी वायरस से संक्रमण का जो मामला है उसमें गिरावट दर्ज की गई है, ये आप देख सकते हैं। साथ ही साथ जो एड्स से संबंधित जो मृत्यु दर है उस मृत्यु दर में ये कहा जा रहा है कि उसमें भी भारी गिरावट है, अर्थात 79% की गिरावट दर्ज की गई है। अब इसमें कुछ राज्य ऐसे हैं जहां पर जो दर है अभी भी उच्च बनी हुई है, ये थोड़ी सी चिंता की बात है, वहां पर अभी ज्यादा फोकस करने की आवश्यकता है। जैसे पूर्वोत्तर के राज्यों की अगर बात करें तो मिजोरम है और नागालैंड है, यहां पर वयस्कों में अभी भी जो एचआईवी से संक्रमित होने का मामला है उसकी दर ज्यादा पाई गई है। साथ साथ इसके बाद मिजोरम और नागालैंड के बाद तीसरे स्थान पर मणिपुर आता है। तो तीनों ही जो स्टेट है आप देख रहे हैं पूर्वोत्तर के हैं, तो इसका मतलब कि पूर्वोत्तर के क्षेत्र में अभी भी ज्यादा ध्यान देने की जरूरत है। इसके अलावा पंजाब एक ऐसा राज्य है जहां पर एचआईवी संक्रमण की बढ़ती प्रवृत्ति एक चिंता का विषय बना हुआ है। तो जहां पूरे भारत की अगर दर की बात करें वहां पर कमी आई है, वहीं पर पंजाब में इसकी दर इसके उलट बढ़ रही है, तो वो एक चिंता का विषय जरूर है। तो साथ साथ ये अन्य पक्ष भी हैं जिस पर सुख के साथ साथ हमें ध्यान देने की जरूरत है और आगे हमारी रणनीति जो है और ज्यादा इन राज्यों को टारगेट करके उस पर कार्य करने की जरूरत है। आप जानते हैं कि 2030 तक एड्स उन्मूलन के लिए भारत प्रतिबद्ध है, उसने अपनी प्रतिबद्धता दोहराई है कि 2030 तक हम पूरी तरह से इसका उन्मूलन करेंगे और उसी राह पर भारत आगे बढ़ रहा है। इसके लिए भारत में तमाम कार्यक्रम भी पहले चलाए गए। अब देखिए क्या कह रहे हैं आंकड़े, जरा आंकड़ों पर नजर डालें तो भारत में 2023 में अनुमानित जो लोग थे जो एचआईवी से संक्रमित थे वो थे 25.44 लाख लोग थे। इनमें जो 44% जो महिलाएं हैं उसमें अगर उनकी उम्र की बात करें तो 15 वर्ष और उससे अधिक उम्र की 44% महिलाएं और 3% इसमें लगभग बच्चे भी शामिल हैं। अब ऐसे में जो राष्ट्रीय औसत है एचआईवी से संक्रमित होने का 0.20, उससे ज्यादा कुछ राज्य ऐसे हैं जहां पर राष्ट्रीय औसत जो दर है संक्रमित होने से उससे ज्यादा कुछ राज्यों में दर पाई गई। तो उच्च दर वाले कुछ राज्य हैं जिसमें कि आंध्र प्रदेश, कर्नाटका और तेलंग-, तेलंगाना, यहाँ पर वयस्कों में एचआईवी का जो प्रचलन है 0.40 परसेंट से अधिक है, जो कि राष्ट्रीय औसत 0.20 परसेंट से ज्यादा है। इसका मतलब इन राज्यों पर भी अभी ज्यादा ध्यान देने की जरूरत महसूस की गई। उच्च जोखिम वाले समूहों की अगर बात की जाए, अब ग्रुप वाइज अगर आप देखें तो कुछ ग्रुप्स को ऐसा चिन्हित किया गया है कि यहाँ पर ज्यादा दर दिखाई दी है HIV से संक्रमित होने की। जैसे जैसे एक तो ऐसा ग्रुप है PWID अर्थात जो मादक पदार्थ इंजेक्ट करने वाले लोग होते हैं, इंजेक्शन के माध्यम से मादक पदार्थ लेते हैं, तो ऐसे ग्रुप में सबसे ज्यादा देखा गया 9.03 परसेंट ऐसे लोगों में HIV संक्रमण का मामला पाया गया। ऐसे पुरुष जो पुरुषों के साथ यौन संबंध रखते हैं उनमें भी 3.26 परसेंट पाया गया। साथ ही ट्रांसजेंडर समुदाय में आप देखें 3.78 परसेंट पाया गया। इसके अलावा कैदी जो जेलों में रहने वाले बंदी होते हैं उनमें आप देखें 1.99 परसेंट, महिला यौन कर्मी जो होती हैं उनमें 1.85 परसेंट, ट्रक चालकों में 1 परसेंट और प्रवासी मजदूरों में 0.89 परसेंट। ये सारे समूह हैं, इनको भी इसमें बतलाया गया है कि इन विशेष समूहों पर भी थोड़ा ध्यान देने की जरूरत थी। बेसिकली आंकड़े क्या होते हैं? आंकड़े किसी भी चीज के लिए आगे की रणनीति बनाने में सहायक होते हैं। तो इन सारे डेटा का मतलब ही होता है कि डेटा का विश्लेषण करें और उसके आधार पर उन विशेष क्षेत्रों में जहां पर उनके आंकड़े ज्यादा दिखाई दे रहे हैं उनको टारगेट करके आगे की रणनीति बनाकर बेसिकली वहां से इसको निजात दिलाया जा सके। तो राष्ट्रीय दर अगर आप देखें तो 0.20 फीसदी से ये सारे ही सारे समूह जो है उनमें ये औसत दर आपको बहुत ज्यादा दिखाई दे रही है। औसत दर से इनकी दर काफी ज्यादा आपको दिखाई दे रही है। अब देखिए भारत में जो कार्यक्रम है 90 90 90 का जो लक्ष्य था पहले से, अब उसकी तुलना में एक नया लक्ष्य तय किया गया है। अब इससे भी आगे बढ़ने का लक्ष्य तय किया गया। देखिए जब से एड्स से लड़ने का प्रयास भारत में 1986 से ही आप देखेंगे कि सबसे पहले हमने राष्ट्रीय एड्स नियंत्रण कार्यक्रम बनाया, उसके बाद हमने राष्ट्रीय हेल्पलाइन जारी की, फिर अनैतिक तस्करी रोकथाम अधिनियम 1986 बनाया, हमने लगातार प्रयास किए। फिर HIV और एड्स रोकथाम अधिनियम 2017 में आया, फिर राष्ट्रीय रणनीतिक योजना 2017 से 24 की बनाई गई। इसी तरह से मिशन संपर्क शुरू किया गया, जिसके माध्यम से हम कोशिश करते थे कि ART सेवा के माध्यम से हम ज्यादा से ज्यादा लोगों को इस दायरे में ART सेवा देकर और इससे मुक्त कर सकें, HIV के संक्रमण से मुक्त कर सकें। उसी के तहत 90 90 90 लक्ष्य भी यह भी रणनीति तय की गई थी, जिसके अंतर्गत कुछ टारगेट हमने सेट किए थे। इसी प्रकार जो पूर्वोत्तर के 8 राज्य थे वहां पर उन राज्यों को विशेष रूप से टारगेट करके, चूंकि वहां पर दर ज्यादा थी, हमने प्रोजेक्ट सनराइज भी शुरू किया था, जो कि बड़ा महत्वपूर्ण प्रोजेक्ट था। इसी प्रकार जो 90 90 90 का लक्ष्य रखा गया था, इसमें क्या टारगेट सेट किया गया था? ये टारगेट सेट किया गया था कि 90% HIV मामलों की पहचान कर ली जाएगी। पहला 90 का टारगेट ये था। दूसरा था 90% पहचाने गए लोगों का एंटी रेट्रोवायरल थेरेपी जिसको एआरटी कहते हैं, उससे उपचार कर लिया जाएगा। जैसे मान लीजिए कहीं पर अगर एक हज़ार लोग हैं पहचाने गए हैं, एक हज़ार लोग अगर संक्रमित हैं तो उसमें से 900 लोगों की पहचान कर गई, ये 90 परसेंट लोगों की आपने पहचान कर ली। तो पहला लक्ष्य क्या है? एचआईवी मामलों की 90 परसेंट पहचान, मतलब आपने 900 लोगों को पहचान कर लिया। दूसरा था पहचाने गए लोगों का एआरटी से उपचार। अब इन 900 लोगों का क्या करेंगे? एआरटी तकनीकी से आप उपचार करेंगे। साथ ही साथ 90 प्रतिशत का वायरल लोड कम करना। वायरल लोड का मतलब ये हुआ, अगर एक व्यक्ति के अंदर मान लीजिए हमारे अंदर हजार वायरस हैं, तो हजार वायरस में से जितना कम वायरल का रोड लोड होगा हमारे बलगम में या हमारे ब्लड सैंपल्स के माध्यम से तमाम चीज़ों से उसको चेक किया जा सकता है, तो उसमें से हजार में से हमने अगर 90 परसेंट, इसका मतलब कि अगर 100 वायरल लोड आ गया तो हमने 90 परसेंट कम कर दिया। तो हजार वायरस की संख्या को घटाकर हमने 90 प्रतिशत कम करते हुए 100 तक लाए। तो ये तीन लक्ष्य रखे गए कि 90 प्रतिशत एचआईवी मामलों की पहचान हो जाएगी, 90 प्रतिशत पहचाने गए लोगों को एंटी रेट्रोवायरल थेरेपी से उपचार कर लेंगे और 90 परसेंट तक वायरल लोड को हम कम कर देंगे। जितना कम वायरल लोड होगा उतना ज्यादा वो व्यक्ति और लोगों को संक्रमित करने के खतरे से बाहर होगा और साथ ही साथ वो खुद भी अपने भी सेफ्टी उसकी हम देखेंगे तो बढ़ जाएगी। तो ये लक्ष्य तय किया गया था पहले। अब मौजूदा समय में इस लक्ष्य को बढ़ाकर जो 90 90 90 लक्ष्य था उसको अब कर दिया गया है 95 95 95 कर दिया गया है। लेकिन मौजूदा अभी आंकड़े हम कहाँ तक पहुंचे थे उस पर भी नजर डाल लें तो अब तक हमने इक्यासी प्रतिशत मामलों में पहचान कर ली थी, जो कि हमने तय कितना किया था पहले लक्ष्य में नब्बे फीसदी तय कर दिया था, अब बढ़ा के हमने इसको पंचानवे फीसदी कर लिया है। वहीं पर इसको एक्चुअल में हमने प्राप्त किया इक्यासी प्रतिशत, फिर अट्ठासी प्रतिशत लोगों को एआरटी तकनीकी दी जा चुकी थी। तो दूसरा जो लक्ष्य था इस यहाँ पर हमारा नब्बे लक्ष्य था जिसको हमने 95 बढ़ाकर कर लिया है, लेकिन एक्चुअल हमने अट्ठासी प्रतिशत तक इसमें सफलता प्राप्त कर ली। वहीं पर जो वायरल लोड कम करने को या कंट्रोल करने की बात है तो वहां पर हमारी सफलता और ज्यादा बेहतर देखी गई है, सत्तानवे परसेंट इसमें हमने अचीव कर लिया है। तो इस दृष्टिकोण से देखें तो अगला टारगेट हमने 95 का सेट किया है। तो ये एक नया हम कह सकते हैं कि जो एक दिसंबर को विश्व एड्स दिवस के उपलक्ष्य में नए टारगेट को सेट किया गया है। फिर स्थायी विकास लक्ष्य है ही कि 2030 तक एड्स को समाप्त कर लिया जाए और भारत को इस लक्ष्य को भारत प्राप्त कर ले कि पूरी तरह से इसका उन्मूलन कर लिया जाए। अब एड्स से लड़ाई के लिए तीन मुख्य निर्देश भी यहाँ पर दिए गए, जिसमें यह कहा गया कि सबसे पहली चीज है सावधानी, अर्थात एचआईवी एड्स संक्रमण को रोकने के लिए सबसे जरूरी चीज है कि लोगों को सतर्क रहने के लिए अवेयर किया जाए। दूसरा है स्वस्थ जीवन शैली, स्वस्थ आदतों को अपनाएं, और तीसरा है जागरूकता। ज्यादा से ज्यादा लोग अवेयर होंगे, जानेंगे तो इस दिशा में और बेहतर तरीके से हम चीजों को इम्प्लीमेंट कर पाएंगे। तो ये तीन निर्देश भी यहाँ पर जारी किए गए। अब एक बेसिक जानकारी के तौर पर हम जान जाएं कि एचआईवी या एड्स रोग होता क्या है। तो देखिए इसमें बेसिकली होता क्या है, हमारा जो इम्यून सिस्टम होता है, कोई भी रोग हमारे शरीर में, कोई भी वायरल अटैक होगा, कोई भी बैक्टीरियल अटैक होगा, तो हमारे शरीर की एक प्रतिरोधक क्षमता है जो कि उससे लड़ती है।
लेकिन अगर हमारी प्रतिरोधक क्षमता ही कमजोर हो जाएगी तो हम किसी भी रोग से लड़ नहीं पाएंगे। बेसिकली इसमें क्या होता है कि जो ह्यूमन इम्यूनो डेफिशिएंसी वायरस है, HIV जिसको कहते हैं, वो एक संक्रमण ऐसा संक्रमण करता है कि जो हमारी प्रतिरक्षा प्रणाली है, रोगों से लड़ने की जो प्रणाली है, उसी पर अटैक करता है और उसी को कमजोर कर देता है। तो देखिए, जब एड्स क्या होता है, एड्स HIV का ही, HIV का जब संक्रमण अंतिम चरण में पहुंच जाएगा तो उसी को एड्स कहते हैं। प्रतिरक्षा प्रणाली बुरी तरह से हमारी क्षतिग्रस्त हो जाती है जब कोई इस रोग से ग्रसित होता है। तो बेसिकली हमारे शरीर में जो CD4 होता है, एक प्रकार की जो WBC होती है जिसको हम श्वेत रक्त कणिकाएं कहते हैं, तो उसी में टी सेल होती है। टी सेल हमारे शरीर में फैली हुई होती है। बेसिकली ये क्या करती है, हमारे पूरे शरीर में ये कोशिकाएं टी सेल पाई जाती हैं और किसी भी रोग से लड़ने के लिए वो संवेदनशील होती हैं। वो एक तरह से हमारे शरीर में वो सैनिक होती हैं जो कोई भी आक्रमण करेगा तो उससे लड़ाई करेंगे। लेकिन जब हमारे सैनिक को ही कम, कोई कमजोर कर देगा तो हम किसी भी रोग से नहीं लड़ सकेंगे। तो कोशिकाओं में कोई भी विसंगति के संक्रमण का पता लगाने का काम कौन करता है? टी सेल करती हैं। और इन टी सेल को ही जो HIV है, HIV वायरस क्या करेगा, हमारे शरीर में फैलेगा और इन टी सेल्स को ही प्रभावित करता है। तो इसीलिए जब हमारे CD4 या टी सेल जो कोशिकाएं हैं उनको नष्ट कर देगा तो मानव की पूरी की पूरी प्रतिरक्षा प्रणाली ही गंभीर रूप से क्या हो जाएगी, क्षतिग्रस्त हो जाएगी। तो इस प्रकार हम कह सकते हैं कि अब हमें हमारे शरीर के अंदर किसी भी रोग से लड़ने की जो क्षमता है वो पूरी तरह से समाप्त हो जाती है। और कोई भी रोग हमको अगर होगा, मान लीजिए सर्दी, खांसी, जुकाम, जुकाम, बुखार कुछ भी हुआ, तो हमको वो रोग जल्दी ठीक ही नहीं होगा। अर्थात एक आसान से आसान रोग भी हमारे लिए गंभीर रोग बन जाएगा। इसी को हम कहते हैं HIV से संक्रमित व्यक्ति या एड्स का शिकार हुआ व्यक्ति। अब देखिए, स्वस्थ शरीर में जो टी सेल्स होती हैं या CD4 होती है उसकी संख्या 500 से 1600 के बीच में होती है। लेकिन अगर कोई व्यक्ति संक्रमित हो जाएगा तो इनकी संख्या कम हो जाएगी और वो 200 तक भी जा सकती है। तो इसको आप सामान्य भाषा में समझिए, इसको कहते हैं एड्स। अब इसका निदान अर्थात डायग्नोस कैसे होता है, तो इसके लिए HIV antibody antigen परीक्षण होता है, न्यूक्लिक एसिड परीक्षण होता है। साथ ही साथ उपचार और प्रबंधन के लिए इसमें जो थेरेपी अपनाई जाती है ART, जिसको एंटी रेट्रोवायरल थेरेपी कहते हैं, ये बेसिकली दवाओं का एक संयोजन होता है, उस संयोजन को दिया जाता है और ये पूरी तरह से ठीक तो नहीं कर सकता है, लेकिन जो वायरल है उसके लोड को कम करता है, उसको कंट्रोल करता है ताकि उसको फैलने से रोका जा सके। तो ये इसका फिलहाल उपचार और प्रबंधन। इसके अलावा एक और तकनीकी है प्री एक्सपोजर प्रोफिलैक्सिस, जिसको PREP भी कहते हैं। तो ये वो तकनीकी है, तथ्यात्मक रूप से आप इसको भी जानते रहिए। तो ये इससे संबंधित मामला था। हालांकि आंकड़े जरूर ये बता रहे हैं कि हमने 2010 की तुलना में 44% गिरावट दर्ज की है, लेकिन पूर्वोत्तर के कुछ राज्य और पंजाब जैसे राज्य जहां पर बढ़ते आंकड़े निस्संदेह एक चिंता की लकीर हमारे माथे पर खींचते हैं, तो इसको ध्यान देने की जरूरत है, लोगों को ज्यादा से ज्यादा जागरूक करने की जरूरत है। अंत में अभ्यास प्रश्न की तरफ चलेंगे, लेकिन उससे पहले आपको बता दें कि drishti IAS की तरफ से 2025 की परीक्षा को संभव बनाने के लिए फिर से आ गया है संभव 2025, जिसमें आपको मिलेंगे 10 दैनिक प्रीलिम्स अभ्यास प्रश्न पत्र।
अभ्यास प्रश्न होंगे, साथ ही विगत वर्ष प्रश्नों के गहन विश्लेषण पर यह आधारित होंगे। दो दैनिक मेंस अभ्यास प्रश्न होंगे। इसके अलावा विस्तृत विवरण और वास्तविक समय रैंकिंग भी आपको दी जाएगी। सामान्य अध्ययन और समसामयिक विषयों की संपूर्ण कवरेज इसमें होगी और सभी उम्मीदवारों के लिए ओपन एक्सेस होगा और इसका प्रारंभ 2 दिसंबर 2024 से हो रहा है। तो याद रखेंगे। अंत में आते हैं हम अभ्यास प्रश्न की तरफ, जिसकी जिम्मेदारी हमेशा की तरह आप पर छोड़ते हैं। प्रोजेक्ट सनराइज का संबंध भारत के किस क्षेत्र से है? विकल्प आपके सामने है, उत्तर भारत, पूर्वोत्तर भारत, दक्षिण भारत या पश्चिम भारत। तो हमें उम्मीद ही नहीं, विश्वास है आप इस प्रश्न का सही और सटीक जवाब जरूर देंगे। लड़ते रहें, अपने लक्ष्य की ओर बढ़ते रहें।
डियर व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।